हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है anuj gs academy में और मैं हूं नेहा। मैं आज आपके लिए लेकर आई हूं फिफ्थ प्रैक्टिस सेट। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। ये भी Agarwal examcart publication से लिया गया है। फ्रेंड्स, एक प्रैक्टिस सेट मेरा आज मॉर्निंग में आया है, सेकंड मैं आपके लिए अब लेकर आई हूँ इवनिंग में। चलिए तो इसे स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, अगर आपको सेशन पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। इसमें कोई पैसे नहीं लगते हैं आपको, हमें सबको पता है। बस ये होता है कि हमें पता चलता है आप लोग हमें प्यार दे रहे हैं इतना, इस तरीके से ये पता चलता है हमें। चलिए अब मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आई हूँ 51। इसे स्टार्ट करने से पहले मैं एक बार फिर यही कहना चाहूँगी, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही आ रहे हैं और कितने गलत आ रहे हैं, क्योंकि पता है आप मेरे को ये पता चलता है कि आप इतने ज़्यादा अवेयर हो। बहुत से बच्चे मुझे कमेंट करते हैं कि मैम 28 ठीक है, मेरे 20 ठीक है, तो पता है आपकी तैयारी पता चलती है आपके हाथ में कि आपकी कितनी तैयारी है। सो प्लीज़ कमेंट जरूर कीजिएगा, अच्छा लगता है मुझे देख करके आप अवेयर हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो हमारा क्वेश्चन है 51। यहाँ बोला बिहारी किस काल के कवि थे? तो फ्रेंड मैं आपको बताना चाहूँगी जो बिहारी जी थे वो हमारे रीतिकाल के कवि थे और इनकी ना एकमात्र रचना है जो वो कौन सी है, बिहारी सतसई जी। इनकी जो रचना है सतसई मानी जाती है, एकमात्र रचना बिहारी जी की। इनके बारे में आप एक बात और याद रखिए, ये जो है ना कि श्रृंगार रस के कवि हैं। कहाँ के कवि हैं ये? श्रृंगार रस के प्रमुख कवि माने जाते हैं। आप याद रख लीजिएगा इन दोनों बातों को, इससे देखिए आपके तीन क्वेश्चन के आंसर मिल गए हैं आपको। चलिए ठीक है, एक क्वेश्चन से फ्रेंड्स बहुत से लोगों की पता है क्या रहती है, मेरे को ये रहता है मैम आपने रचनाएं नहीं पढ़ाए हैं तो आप परेशान नहीं होइए, मैं आपको जो भी कवि आते हैं क्वेश्चन इसमें प्रैक्टिस सेट में तो मैं उसके आंसर बता देती हूँ और जिस जितनी उसकी एक्स्ट्रा या इंपॉर्टेंट होती है वो भी आपको बता देती हूँ, तो आपके तैयार हो रहे हैं सारे। अभी क्या है टाइम आपको क्या कहते हैं, तैयारी तो आपने कर चुके हैं जो कर चुके हैं, अब आपको धार देनी है। धार कैसे दोगे आप? प्रैक्टिस सेट कर करके अपने आप को तैयारी को धार दोगे। तो चलिए प्रैक्टिस सेट पे ध्यान कीजिए बिल्कुल। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन 52 की। हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, किसी किसकी पंक्ति है? तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है इसका जो ऑप्शन होगा हमारा डी होगा, भगवती चरण वर्मा जी की ये हमारी पंक्ति है। ठीक है फ्रेंड्स, क्या है इसके ऑप्शन डी है। चलिए तो मैं इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इनकी जो रचना है वो भी बता देती हूँ। चित्रलेख, भूले बिसरे चित्र, ये भी इनकी इंपॉर्टेंट है। तुम मृगनयनी इनकी इंपॉर्टेंट है। पतझड़ के पीले पत्तों ने इंपॉर्टेंट है इनकी। आज का मानव भी इन्हीं की है। और क्या कहते हैं अज्ञात देश से आने वाले, ये भी इनके इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इनकी बहुत सारी आपको रचनाएं पता चल गई हैं। किसी के भी नाम के साथ आ जाए तो कौन है इनके रचनाकार या लेखक रचना करने वाले? भगवती चरण वर्मा जी हैं। ठीक है, 52 का डी। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 53 की। वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, उपयुक्त पंक्तियां किसकी हैं फ्रेंड? तो ये जो पंक्तियां हैं ऑप्शन सी है हमारे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की हैं। इन्होंने एक महिला को देखकर, मतलब एक मजदूर महिला को देखकर ये वाली पंक्तियां लिखी थी। और ठीक है, तो इससे रिलेटेड दो और बताती हूँ, ये भी पता है ऐसे ही भिक्षुक और विधवा, वो भी इसी की तरह लिखी हुई है। ठीक है, तो आपको दो दो रचनाएं और पता चल गई हैं इनकी। तो 53 का आंसर क्या है हमारा? सी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर हमारे 54 की। यहाँ ये क्या कह रहा है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में कार्य करने पर दिया जाता है? जो हमारा ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो मैं आपको बताती हूँ, ऑप्शन डी हमारा राइट है, ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है फ्रेंड्स, और इसे सर्वोच्च पुरस्कार माना जाता है, ठीक है। और मैं बताना चाहूँगी सबसे पहले ये किसे मिला था, तो ये मलयालम के जो रचनाकार थे जी शंकर कुरूप जी को मिला था। ये किसको? जी शंकर कुरूप को मिला था। उस टाइम पर इनको एक लाख रुपए धनराशि मिली थी और आज के टाइम पे इस पुरस्कार की धनराशि ग्यारह लाख रुपए, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव की। निम्न में से सकर्मक क्रिया है, तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूंगी सकर्मक क्रिया हमारा ऑप्शन बी है पढ़ना, ठीक है। सकर्मक क्रिया हमारी बी पढ़ना है, फिफ्टी फाइव का बी आंसर। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स की। यहाँ ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि डा को वर्णमाला माना जाता है। डा को कौन सी वर्णमाला, वर्ण को वर्णमाला में माना जाता है, क्या माना जाता है वर्णमाला में? आपको पढ़ा चुकी हूँ। ऑप्शन क्या होगा इसका? ऑप्शन ए होगा संयुक्त वर्णमाला, ठीक है। संयुक्त व्यंजन कैसे होगा मैंने आपको बताया था ना, इसमें क्या होता है, जा होता है प्लस क्या णा, ये दोनों मिलकर क्या बनता है, जा बनता है, तो ये संयुक्त व्यंजन होगा, दो वर्णों से बना है, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन की। क्या रहा, क्या रहा है, ये कवि शब्द में संज्ञा है, तो फ्रेंड्स आप बताएंगे मुझे क्या संज्ञा है? ऑप्शन बी जातिवाचक। कवि शब्द क्या शो कर रहा है, पूरी जाति शो कर दे रहा है ना, तो क्या है यहाँ पे हमारा जाति का बोध करा रहा है, तो यहाँ हमारा जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक है, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, टा वर्ण किस वर्ग का, आ, किस प्रकार का व्यंजन है? मैं आपको बता चुकी हूँ पिछले वाले Practice सेट में भी टा आपको आंसर खुद ही कर देना चाहिए इसका, तो कौन सा है ये हमारा मूर्धन्य है, ठीक है। टा, टा को बोलते हैं हमारे जो जीभ का अग्रभाग है, पहला भाग है तलवे में पीछे वाले हिस्से को टच कर रहा है ना, तो टा हमारा कौन सा है, मूर्धन्य है। टा मूर्धन्य में कौन कौन से आते हैं टा में, टा ठा ड़ा ढा णा, मैंने बताया है ना आपको चैप्टर वगैरह हर जगह मैं आपको बता चुकी हूँ, तो इसका भी आपको पता चल गया। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब बात करते हैं फिफ्टी नाइन की। यहाँ ये क्या कह रहा है, मनोरथ का संधि विच्छेद होगा फ्रेंड। तो मनोरथ का संधि विच्छेद क्या होगा? आपको एक चीज बताई थी मैंने, जो विसर्ग वाला था, यहाँ देखिए विसर्ग वाला लगेगा, क्यों ओ आ रहा है मनोरथ, तो मनोरथ में क्या होगा इसका मन विसर्ग रथ होगा। ऑप्शन ए हमारा यहाँ राइट होगा बिल्कुल, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए मैंने कहा था जब विसर्ग से पहले आ की ध्वनि आती है, जैसे मन में क्या है आ की ध्वनि आ रही है ना, और पीछे या रा ला वा, तो रा दिख रहा है ना यहाँ पे, तो कौन सा होगा? ऑप्शन ए हमारा राइट होगा मनोरथ, ठीक है, संधि विच्छेद। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की। विद्यार्थी का उदाहरण है, तो विद्यार्थी का संधि विच्छेद कीजिए आप। विद्यार्थी में क्या होगा, विद्या प्लस अर्थी, तो क्या आ रहा है बड़ा आ प्लस छोटा आ, बड़ा आ प्लस छोटा आ क्या होगा, इज इक्वल टू बड़ा आ जाएगा। तो कौन सी स्वर, यहाँ पे स्वर संधि है, साफ पता चल रहा है, तो कौन सी दीर्घ स्वर संधि लग रही है, क्योंकि बड़ा आ आ रहा है यहाँ पर, ठीक है, बड़ा आ बड़ी ई, मैंने बताया था ना आपको बड़ा ऊ, तो ये कौन सा है हमारी दीर्घ स्वर संधि, ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल राइट है सिक्सटी का। चलिए बात करते हैं सिक्सटी वन की। जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है? फ्रेंड तो जो जगन्नाथ है ये हमारी कौन सी संधि का उदाहरण है? व्यंजन संधि का उदाहरण है। कैसे मैंने आपको जब व्यंजन संधि कराई थी तो उसमें मैंने आपको क्या बताया था? वर्ग के पहले वर्ण का पांचवें में परिवर्तन, वर्ग का पहला मतलब इसको जगन्नाथ को जब आधा करेंगे तो क्या बनेगा? जगत प्लस नाथ बनेगा। तो जगत में क्या है? ता होता है, ये हमारा पूरा नहीं होता है, तो ता को पांचवें वर्ण में इसको चेंज करेंगे तो ता का पांचवा वर्ड क्या होता है? ना होता है ना, तो जगन्नाथ ना दिख रहा है ना, तो यहाँ पे कौन सा है? ये हमारा व्यंजन संधि है। देखिए ना बन जा रहा है, तो हमारा ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है, व्यंजन संधि। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू की। योजक चिन्ह है, तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है योजक चिन्ह हमारा ऑप्शन ए राइट होगा, इसको डैश भी कहते हैं ना फ्रेंड्स। चलिए बात करते हैं हमारी क्वेश्चन सिक्सटी थ्री की। लाघव चिन्ह का प्रयोग होता है, तो फ्रेंड्स लाघव चिन्ह का प्रयोग किसके लिए होता है? मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ सारे चिन्ह, तो ये किसके लिए होता है? ऑप्शन बी होगा हमारे बड़े अंश का संक्षिप्त रूप लिखने के लिए। बड़े अंश का जो संक्षिप्त रूप लिखते हैं उसके लिए किसका यूज करते हैं? लाघव चिन्ह का। और ये कैसा होता है? ऐसा ओ जैसा, ओ जैसा होता है, सॉरी देखिए अभी देखिए ये कैसा होता है हमारा, ओ के जैसा होता है। हम्म चलिए अब आगे बात करते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन है हमारा सिक्सटी फोर, निम्नलिखित में से किसमें अव्ययी भाव समास नहीं है? ये बोल रहा है कि अव्ययी भाव समास किसमें नहीं है। तो फ्रेंड्स हमारा जो अव्ययी भाव समास नहीं, आप बताएंगे किसमें नहीं होगा? देखिए यहाँ पे क्या रहा है, नवरत्न, नौ रत्नों का समूह, साफ पता चल रहा है ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर रॉन्ग है, मतलब यहाँ पर इसमें नहीं है, नवरत्न में नहीं है। आजीवन भी हमारा अव्ययी भाव का उदाहरण है, प्रतिदिन भी, यथासंभव भी, लेकिन क्या है नवरत्न जो है नौ रत्नों का समूह, ये नहीं है। ठीक है, देखते ही पता चल जा रहा है आपको, अब आपने तैयारी की हुई है ना सब कुछ। अब देखते हैं सिक्सटी फाइव, देश रक्षा शब्द का उदाहरण है। तो फ्रेंड देश रक्षा जो शब्द है इसमें देखिए ये किसका उदाहरण होगा, मैं आपको बताती हूँ। बहुव्रीहि समास का नहीं होगा, क्योंकि इसमें क्या होता है तीसरे पद को प्रधान बता देते हैं। द्विगु में क्या होता है संख्या बोधक होता है, ये भी नहीं है। कर्मधारय क्या है, कर्मधारय में क्या विशेषण विशेष्य होता है, ये भी नहीं है। तो ये कौन सा होगा हमारा ऑप्शन ए होगा। कौन सा राइट होगा हमारा देश रक्षा के लिए? ऑप्शन ए तत्पुरुष समास। देखिए ठीक है, इसमें क्या है देश रक्षा का विग्रह भी करके देख लीजिए। देश रक्षा, तो देश की रक्षा मतलब देश की रक्षा हो गया ना, की आ रहा है, कारक चिन्ह आ रहा है हमारा। चलिए तो बात करते हैं सिक्सटी सिक्स, यहाँ हो रहा है अभिलाषा का पर्यायवाची है। तो फ्रेंड सिक्सटी सिक्स जो है अभिलाषा का पर्यायवाची देखते हैं कौन सा होगा। ए मनोरथ, हाँ जी मनोरथ भी होता है, आकांक्षा भी होता है, बी ऑप्शन भी ठीक लग रहा है हमारा, आकांक्षा भी होता है। दो तो नहीं हो सकते, लिप्सा और चाह तो होगा नहीं अभिलाषा का, मनोरथ और आकांक्षा तो ठीक है। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, चलो आप कंफ्यूजन तो नहीं है, क्वेश्चन थोड़ा गलत है क्योंकि दो ऑप्शन राइट दे दिए इन्होंने अभिलाषा के पर्यायवाची, जबकि हमें एक ही तो टिक करना है, दो को तो हम टिक नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑप्शन ए दिया है खाली मनोरथ पर, लेकिन आकांक्षा भी होता है। क्या क्या होता है अभिलाषा के? इच्छा, कामना, कांक्षा, इच्छा, ख्वाहिश, ये सब किसके हैं? मनोरथ, अभिलाषा के ही तो हैं। तो फ्रेंड्स इसका आप मत लगाइए टिक, आप अपने आप को गलत नहीं सोचना है बिल्कुल, कि कभी कभी क्या होता है क्वेश्चन भी थोड़े थोड़े गलत होते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन की साइड। क्या बोला, ईर्ष्या का पर्यायवाची नहीं है। चलिए पढ़ के देखते हैं। ए मत्सर, डाह, जलन, रसाल। एक चीज देखिए, रसाल किसका पर्यायवाची होता है? आम का होता है ना, तो ऑप्शन डी हमारा राइट होगा कि रसाल ईर्ष्या का पर्यायवाची नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए हम बात करते हैं अब क्वेश्चन नंबर हमारे सिक्सटी एट की। सगुण का सगुण का विलोम शब्द बताइए। तो सगुण का फ्रेंड्स पता है आपको जिस जिसने पढ़ा है क्या होता है? ऑप्शन ए निगुण। सगुण का निगुण विलोम शब्द होगा। याद करने के लिए आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, ट्रिक लगा लेते हैं कुछ भी। सगुण मतलब गुण के सहित, मतलब गुण वाला, निगुण बिना गुण वाला, ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। वैसे सगुण का नगुण होता, निर्गुण होता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन की। जो पसीने से उत्पन्न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए। वन वर्ड आंसर करना है हमें यहाँ पर। क्या बोल रहा है? पसीने से उत्पन्न हो उसे क्या कहेंगे? अंडज जो होता है ऑप्शन डी, वो अंडे से उत्पन्न होता है। तो पसीने से उत्पन्न होने वाले को क्या कहते हैं? स्वेद, ऑप्शन बी होगा। अब आपको मैं बताती हूँ क्यों होगा। स्वेद किसे कहा जाता है? स्वेद किसे कहा जाता है? पसीने को स्वेद कहते हैं ना हम लोग। तो स्वेद क्या होगा? पसीने से उत्पन्न वाला होने वाला स्वेद हुआ। ठीक है, चलिए ऑप्शन बी हमारा राइट है सिक्सटी नाइन का। बात करते हैं सेवेंटी का। जन्म लेना और मरना वाक्यांश के लिए एक शब्द है, वन वर्ड है। इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा आवागमन। जन्म लेना और मरना मतलब आवा आकर गमन, मतलब जन्म लेना और मरना, किस वाक्यांश के लिए एक शब्द है? ऑप्शन ए के लिए आवागमन। वन को टिक कर लीजिए, ए ऑप्शन है इसका राइट सेवेंटी का। बात करते हैं सेवेंटी वन की। वार्णिक का तद्भव रूप है। वार्णिक जो वर्ड है इसका जो तद्भव रूप है वो क्या होगा फ्रेंड्स? ऑप्शन सी होगा हमारा बनिया। ठीक है फ्रेंड्स, याद तो किए होंगे आपने तत्सम तद्भव रूप। चलिए अब बात करते हैं आगे, कूची का तत्सम रूप। तो कूची का क्या होगा? कूची का हमारा होगा ऑप्शन ए, कूचिका। इसका तत्सम रूप क्या है? कूचिका। ठीक है, चलिए सेवेंटी टू का ए है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री की। कौन सा शब्द प्रत्यय से प्रत्यय से नहीं बना है? तो चलिए देखते हैं। नवल, नव शब्द का अर्थ भी दे रहा है, नव का मतलब नया होता है, ला मिलते ही प्रत्यय लगते हैं, नवल सही है ये तो। मृदुल में मृदु होता है कोमल, ला लगते मृदुल, ये भी ठीक है। बहुत, बहुत गलत है क्योंकि बहु में थोड़ी ना ता लगेगा कि प्रत्यय तब कंप्लीट दे रहा है, नहीं, बहु हमारा नहीं होगा। डी भी देख लेते हैं। निगल, निग में ला लगाएंगे तो भी होगा ये, नहीं, निगल में तो निग में ला लगा के कोई वर्ड निगल तो बन रहा है, बट खाली निग तो कुछ वर्ड नहीं बन रहा है। ये क्वेश्चन में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है फ्रेंड्स। इसमें क्या है, दो ऑप्शन ये वाले दो दे दिए हैं जो प्रत्यय नहीं बना रहे हैं। ठीक है, चलिए आपको परेशान नहीं होना, थोड़ी बहुत Practice सेट में तो गलती देखिए मिली जाती है, यहाँ तक कि कभी-कभी एग्जाम पेपर में भी मिली जाती है। चलिए बात करते हैं सेवेंटी फाइव की। नीचे दिए शब्दों के समानार्थक शब्द में से उस गलत है उसका चयन करना है। समानार्थक शब्द क्या होता है फ्रेंड्स? पर्यायवाची बता चुकी हूँ मैं आपको। तो पर्यायवाची जो गलत है उसका हमें यहाँ पे चयन करना है। अंबर का क्या होगा? अंबर का होगा आकाश भी होता है अंबर का, और मैंने पढ़ा है अंबर का वस्त्र भी होता है, पर गोद और कपास के बारे में तो मैंने नहीं पढ़ा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे भी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, क्योंकि गोद का जो होता है ना फ्रेंड, मैं आपको बताऊं तो गोद के जो मैंने पढ़े हैं अंग, क्रोण, गोदी, ये क्या कहते हैं गोद के पर्यायवाची होते हैं, और कपास के तो वही कपास सूती उससे आते हैं रिलेटेड, ये दोनों नहीं होंगे। तो हमारे क्या है यहाँ ये दो गलत हैं। ठीक है, चलो आपको पता ही तो चल गया कौन से गलत है कौन से नहीं। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर हमारे सेवेंटी सिक्स की।
घर का बेदी लंका ढावे, इस मुहावरे का सही अर्थ बताइए, क्या होगा इस मुहावरे का सही अर्थ? तो मुहावरे का अर्थ घर का बेदी लंका ढावे, तो मतलब क्या होता है, कोई ऐसा आपका खास व्यक्ति जिसको आपकी सारी बात बताएं और जाकर दूसरे को बता दिया, आपसे लड़ाई हो गई तो तीसरे को बता दिया जाकर, तो उसने क्या घर का बेदी सारी बात पता है आपकी तीसरे को बता दी। जैसे कि विभीषण ने किया था, घर के भेदी थे, घर के भेद, भेद सारे उन्हें पता थे और राम को जाकर बता दिया तो लंका पूरी ढा गई थी। ठीक है, तो अब देखते हैं कौन सा ऑप्शन होगा इसका। चुगलखोर सर्वथा हानिकारक होता है, नहीं ये राइट नहीं है। घर में एक एकता हो तो विजय निश्चित है, नहीं ये इसका मुहावरे का सही अर्थ नहीं बैठता है। विश्वघाती मित्र हानिकारक होता है, हाँ ये कह सकते हैं, लड़ाई हुई तो विश्वासघात कर दिया उसने, दूसरे को जाकर आपकी चुगली कर दी सारी, तो ये राइट होगा। ऑप्शन सी हमारा यहाँ बिल्कुल राइट है। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन की। एक तो करेला दूजा नीम चढ़ा, देखिए तो इसका क्या होगा, इसका फ्रेंड ऑप्शन डी होना चाहिए, दोहरा दुर्गुण। क्यों होना चाहिए ये? इसलिए होना चाहिए, एक तो करेला मतलब एक तो करेला है ही है, मतलब कोई इतना कड़वा है, गंदा सा होता है। दूसरा नीम चढ़ा, ऊपर से नीम चढ़ा है, मतलब नीम भी कड़वी होती है। जैसे कि किसी को देख के हम कहते हैं कि शक्ल, एक तो इसकी शक्ल वैसी खराब है, ऊपर से घमंड में इतनी रहती है, तो क्या है दुर-, दोहरा गुण, दुर्गुण, मतलब दो तरीके की कमियां होना। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 678 की, गड़े मुर्दे उखाड़ना। फ्रेंड्स तो गड़े मुर्दे उखाड़ना क्या होता है, चलिए देखते हैं। अतीत के सामने सबको लाना, आप ये सोच सकते हैं कि हाँ अतीत को, अतीत के सामने सबको लाना ही नहीं, ये नहीं होगा हमारा, गलत है। पुरानी वस्तु को खोद डालना, ये भी नहीं होगा। गड़ी चीज को हवा में लाना, नहीं। ऑप्शन डी हमारा राइट होगा, अतीत, अतीत को उद्घाटित, उद्घाटित करना। अब मैं बताती हूँ, उखो-, उखड़ना का ना समानार्थी शब्द ना उद्घाटित भी होता है। गड़े मुर्दे मतलब पुरानी बातों को दोबारा से सामने लेके आ जाना दूसरे के, तो अतीत को उद्घाटित करना हमारा ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 79 की। यहाँ ये कह रहा है महादेवी, अ, निम्न में से काले छपे शब्दों को शुद्ध रूप चुनिए। मतलब यहाँ पे क्या है, अशुद्ध रूप लिखे हुए हैं कुछ, जो जैसे कि कवित्री है, डार्क लाइन हुई पड़ी है ना ब्लैक, अशुद्ध है, इसका शुद्ध हमें बताना है। फ्रेंड्स बहुत से बच्चों की यहाँ भी कंफ्यूजन थी कि मैम कवित्री ऐसे होगा ऐसे होगा, आप इसे सही बता रहे थे ना इस तरीके को लिखे हुए को कवित्री, तो देखिए ये अशुद्ध बोला है इन्होंने यहाँ पे कि शब्द शुद्ध बताना है। मैंने क्या बताया था वही हमारा ठीक होगा। यहाँ देखते हैं ऑप्शन, कवित्री बिल्कुल सेम लिखा है, बी गलत है हमारा। ए कवयित्री, मात्रा देखिए छोटी की षड्यंत्र पे, ये भी गलत है। कवित्री ये भी गलत है, बी पे वहाँ पे तो मात्रा आनी ही नहीं है, तो ऑप्शन डी हमारा सही है बिल्कुल, कवयित्री। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 80 की। सजल की दसवीं की परीक्षा है, सजल की दसवीं की परीक्षा कैसे लिखा जाता है फ्रेंड? परीक्षा में छोटी की नहीं बड़ी की मात्रा आती है, तो कहाँ दिख रहा है हमें? ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल ठीक है, ये तो दोनों पहले ही गलत हो गए हैं, तो कौन सा है? ऑप्शन बी हमारा राइट है, 80 का बी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 81 की। महंत जी को अध्यात्म, अध्यात्म का अच्छा ज्ञान है, तो अध्यात्म हमारा गलत है, अध्यात्म नहीं होता है, आध्यात्म होता है ये प्रॉपर वर्ड। ठीक है, चलिए देखते हैं तो कौन सा राइट वर्ड है।
आध्यात्मा पहला गलत है हमारा, आध्यात्म हाँ सी हमारा ठीक है, फिर भी आगे चेक कर लेते हैं, अध्यात्म ये भी गलत है और अधि आत्म ये भी गलत है। तो ऑप्शन कौन सा है हमारा? सी बिल्कुल राइट है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 82 की। यहाँ कह रहा है ये दिए गए प्रश्नों के चार विकल्प में से सही वाक्य का चयन कीजिए, मतलब चार है, इनमें से किसी सही को चुनना है हमें, कौन सा सही है? सूर्य पूर्व पर उगता है, पर गलत लगा है, पर नहीं होता है। चलिए ए हमारा गलत है। सूर्य पूर्व दिशा पर उगता है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। सी भी देख लीजिए, पूर्व दिशा पर सूर्य उगता है, नहीं, सूर्य पूर्व दिशा में उगता है, में उगता है ना फ्रेंड, तो क्या होगा इसका ऑप्शन डी बिल्कुल राइट है हमारे, 82 का डी राइट है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 83 की। सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय कौन सा है? तो फ्रेंड मैं आपको इसका ऑप्शन बताना चाहती हूँ, इसका ऑप्शन हमारा डी है, जिसको नहीं पता है याद रख लीजिएगा, रस। क्यों है रस ये? तो मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, रस जो है ना, रस संप्रदाय को संस्कृत के काव्य शास्त्र में सबसे प्राचीन माना गया है, तो इसलिए रस है यहाँ पर। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 84 की। दोहे के विषम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? फ्रेंड्स तो मैं आपको बता चुकी हूँ दोहे के जो विषम चरण होता है, क्या बताया था मैंने, दोहे के विषम चरण में तेरह तेरह और सम चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं। तो आप बताइए क्या होंगी इसकी मात्राएं? ऑप्शन डी हमारा राइट होगा, तेरह मात्राएं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आज हमारी यहाँ पे क्लास कंप्लीट हुई। और क्या कहते हैं, अगर आपको पसंद आता है सेशन तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक लाइक कीजिएगा और कमेंट तो प्लीज़ ज़रूरी, सबसे इंपॉर्टेंट है कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए ओके ठीक है, थैंक यू, बाय।